शनिवार को परिमंडल क्रमांक तीन की टीम ने एक दुकान पर छापा मारकर सरकारी अनाज की कालाबाजारी का पर्दाफाश किया। इस मामले में पुलिस ने आरोपी दुकान संचालक सहित दो लोगों को गिरफ्तार किया। वहीं अनाज के बोरे भी जब्त किए।
सरकारी अनाज की कालाबाजारी का पर्दाफाश हुआ है। परिमंडल क्रमांक तीन की टीम ने शनिवार को दुकान पर छापा मारा। प्रकरण दर्ज कर आरोपी दुकान संचालक सहित दो लोगों को गिरफ्तार किया गया। उनके कब्जे से अनाज के बोरे भी जब्त किए गए हैं और लोगों पर भी गाज गिर सकती है। जूनी मंगलवारी स्थित कोलबा स्वामी चौक में सप्तरंग नाम से भोजराज कवड्डू पार शिवनीकर नामक व्यक्ति की राशनिंग की दुकान है। परिमंडल क्रमांक तीन के उपायुक्त गजानन राजमाने की टीम को गुप्त जानकारी मिली थी कि इस दुकान से राशनिंग कार्ड धारकों की बजाय अन्य व्यापारियों को अनाज की बिक्री होती है। सरकारी अनाज की कालाबाजारी होने का संदेह होने से गत कुछ दिनों से टीम दुकान पर नजर रख रही थी। सूचना की पुष्टि होने से शनिवार की दोपहर को पुलिस ने दुकान में छापा मारा। कार्रवाई के दौरान अनाज के एक बोरे जब्त किए गए हैं। दुकान संचालक भोजराज सहित दिनेश तितरे, पूनापुर पारडी निवासी नामक व्यक्ति को भी गिरफ्तार किया गया है। कार्रवाई से संबंधित विभाग के अधिकारी और व्यापारी भी बेनकाब होने की संभावना है। प्रकरण दर्ज किया गया है, जांच जारी है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ दिशा अटवा, BCN news nagpur.